बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये स्पेशल वीडियो class 9th का आपका जो social science का सब्जेक्ट है बच्चों, हिंदी में जिसे हम सामाजिक विज्ञान कहते हैं, इसके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि आज यानी कि 27 सितंबर 2024 को social science का यानी कि एसएसटी का आपका जो mid term का एग्जाम है ये आने वाले कुछ ही घंटों में होने वाला है। ठीक है, तो आपके आज के पेपर के लिए ऑलरेडी हमने आपको एक नहीं दो नहीं बल्कि टोटल चार मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सैंपल क्वेश्चन पेपर हैं ये करवा रखे थे। ठीक है, चार sample paper आपको करवा दिए थे, साथ ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैप है ये भी करवा दिए मैंने आपको। लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि सर जी आज हमारा जो एग्जाम होने वाला है social science का mid term का, आप इसकी तैयारी के लिए ना एग्जाम में बैठने से पहले कम से कम हमें एक सैंपल क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस और करवा दीजिए। और आप बोलें मैं वीडियो ना लाऊं, ऐसा हो सकता है? तो इसीलिए ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट और डिमांडिंग वीडियो है जिसमें हम डिस्कस करेंगे sample paper नंबर 5 को और बहुत अच्छे से सॉल्व करके समझेंगे। और ये जो पांचवा पेपर है ना बच्चों, इसके अंदर हमने जो भी क्वेश्चंस लिए हैं वो सारे के सारे question very very most important हैं, सिलेक्टेड और रिपीटेड हैं, जिसमें से आपके आज के mid term के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। इसीलिए इस वीडियो को एंड तक और बहुत अच्छे से देखना बच्चों, ठीक है, क्योंकि हमने इस वीडियो में पिछले साल के ऐसे क्वेश्चन ले रखे हैं जो ज्यादातर पेपर में आए हैं। ओके बच्चों, बाकी और भी अपने सैंपल पेपर्स देखना चाहते हो अगर आपके पास में टाइम है तो आई बटन में आपको जो भी हमने 4 से 5 सैंपल क्वेश्चन पेपर करवाए हैं उसकी लिंक आपको मिल जाएंगे, तो आप जो है वहां से जाके इन सभी को देख सकते हैं बच्चों। ठीक है, और आप सभी बच्चों को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट आपके आज के mid term के एग्जाम के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। देखो आपका जो mid term का पेपर है ये 3 घंटे का आएगा आज का, और ये 80 नंबर का आने वाला है। पेपर के पैटर्न की जहां तक बात रही, वैसे तो मैं समझा चुका हूं, लेकिन फिर भी फटाफट से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। देखो पेपर में जो है ना टोटल आपके 6 खंड होने वाले हैं, का, ख, ग, घ, न, च, ठीक है, और नंबर ऑफ क्वेश्चन 37। अब खंड का जो रहेगा बच्चों, इसमें 1 से लेके 20 ये आपके एक एक नंबर के बहुविकल्पीय क्वेश्चंस होंगे, यानी कि पेपर में टोटल 20 तो एमसीक्यू आएंगे आपके, यानी कि आपके जो चारों बुक्स है ना इन सभी से 5-5 एमसीक्यू आपके लिए जाएंगे। ठीक है, फिर खंड खा आ जाता है 21 से 24, इसमें 2 अंक वाले अति लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे जिनका आंसर आपको 40 शब्दों में देना है, यानी कि 2 नंबर के 4 क्वेश्चन, यानी कि एक एक क्वेश्चन आपके हर एक बुक से आएगा। ठीक है, फिर खंड ग आ जाता है आपका, जिसमें 25 से 29 ये हमारे तीन अंक वाले लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, जिनका आंसर हमें 60 शब्दों में देना है, यानी कि तीन नंबर के पांच क्वेश्चन। ओके, फिर खंड घ आ जाता है बच्चों, जिसमें 30 से 33 ये हमारे पांच अंक वाले दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, जिनका आंसर हमें 120 शब्दों में देना है, यानी कि पांच नंबर के चार क्वेश्चन, एक एक पांच नंबर का क्वेश्चन आपके एक एक बुक से होगा। ठीक है, उसके बाद पांचवा खंड आ जाता है, जिसमें 34 से 36 ये हमारे चार नंबर वाले केस आधारित क्वेश्चन होंगे, चार नंबर की टोटल तीन। ठीक है, फिर आपका यहाँ पे आता है छठा खंड, खंड चार, जिसमें एक ही क्वेश्चन होगा 37, जो कि मैप बेस्ड रहने वाला है, पांच नंबर का। अब इसमें दो नंबर का मैप तो रहेगा हिस्ट्री से और तीन नंबर का मैप रहेगा आपका भूगोल से। ठीक है, तो इसे आपको मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा। साथ ही साथ आपके लिए जो मैप की वीडियो है वो तो पहले तो वैसे ही मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, तो आई बटन में लिंक दे दूंगा। बाकी उसके रिवीजन वाली जो वीडियो है वो भी इस वीडियो के बाद में आ, मैं चैनल पे अपलोड कर दूंगा, तो देख लेना। ठीक है, अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के फटाफट से यहाँ से रिकॉल कर लीजिए। पेपर में सिक्स सेक्शंस होंगे, ए बी सी डी ई और F. Number of question thirty seven होंगे। सेक्शन ए में एक से बीस एमसीक्यू वन मार्क्स के होंगे। सेक्शन बी में इक्कीस से चौबीस very short answer answer type question होंगे टू मार्क्स के। फिर सेक्शन सी के अंतर्गत पच्चीस से उनतीस शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन होंगे थ्री मार्क्स के। सेक्शन डी के अंतर्गत तीस से तैंतीस लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन होंगे फाइव मार्क्स के। और सेक्शन ई में चौंतीस से छत्तीस केस बेस्ड क्वेश्चन होंगे फोर मार्क्स के। और सेक्शन एफ में फाइव मार्क्स का मैप होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो है दो नंबर का हिस्ट्री से और तीन नंबर का आपका ज्योग्राफी से। ठीक है, तो चलो बच्चों, ये तो होगी हमारे आज का इंट्रोडक्शन। आप तैयार हो आज के sample paper को पढ़ने के लिए, समझने के लिए? आर यू रेडी गाइस? शुरू करें? चलिए देखो बच्चों, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पेपर का जो हमारा खंड नंबर का है, यानी कि सेक्शन ए, वो यहाँ से शुरू हो गया है, जिसमें टोटल कितने क्वेश्चन है, बीस एमसीक्यू है। तो एकदम बड़े ध्यान से देखना, सारे के सारे एमसीक्यू आपको अच्छे समझाऊंगा। आप सभी बच्चे भी इन एमसीक्यू का आंसर अपने मन ही मन जरूर करें और प्रैक्टिस करें कि कितनी तैयारी आपकी हो चुकी है। ओके, तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि निम्नलिखित में एक गलत कथन की पहचान कीजिए, यानी कि इन चारों में एक बात हमें गलत बताई गई है। तो सबसे पहली बात देखो क्या कहा गया है कि 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को लुई सोलहवें को फ्रांस के खिलाफ साजिश रचने के आरोप में फांसी दे दी गई। तो ये बात तो सही है भाई कि लुई सोलहवें को फ्रांस के खिलाफ साजिश रचने में साजिश रचने की वजह से फांसी दे दी गई थी। कब? 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को। दूसरा, तृतीय स्टेट के चर्च द्वारा वसूला जाने वाला कर क्या होता था? जो तृतीय स्टेट था, तृतीय स्टेट था, ठीक है, इससे जो चर्च कर वसूलती थी उससे क्या बोलते थे?
टाइद बोलते थे। क्या बोलते थे? टाइद, ठीक है। और उसके बाद तृतीय स्टेट से सरकार के द्वारा वसूला जाने वाला कर टाइल कहलाता था। बच्चों जो तीसरा स्टेट था ना, ये दो तरीका का कर देता था, एक तो चर्च, चर्च, चर्च को जिसे टाइड कहा गया, और एक तो था आ, सरकार को जिसे टाइल कहा गया। लेकिन ये बात गलत है सी वाली। क्यों गलत है? क्योंकि फ्रांसीसी समाज में कुछ स्टेट को राज्य के करों का भुगतान करने की छूट दी गई थी, ये दूसरा तीसरा बताया गया, ये गलत है, बल्कि वो पहला और दूसरा है, ठीक है। तीसरे स्टेट को तो कर देना ही देना पड़ता था, तीसरा स्टेट चर्च को भी कर देता था और सरकार को भी कर देता था, ठीक है। तो ये वाला हो जाएगा। इसी प्रकार से इंग्लिश में देखेंगे, identify the incorrect statement from the following, तो आपका ये सी वाला इनकरेक्ट है, ठीक है। चलो बच्चों अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें हमें निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बहुत अच्छा प्रश्न है। और इसको देखते हैं, यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन एक ही बार में आपको समझ में आने वाली है, बस आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। देखो सबसे पहली इंफॉर्मेशन हमारी ये है कि रोबेस्पियर को गिलेटिन पे चढ़ा दिया गया। तो रोबेस्पियर को गिलेटिन पे कब चढ़ाया गया बच्चों? जून सत्रह सौ चौरानवे को। तो ये एक क्वेश्चन अलग से आ सकता है कि कब चढ़ाया गया, ठीक है। दूसरा, नेपोलियन बोनापार्ट ने सत्रह सौ निन्यानवे में डायरेक्टरी को खत्म कर दिया और वो फ्रांस का सम्राट बन गया, ठीक है। और फिर अठारह सौ चार में ये होता है, तो ये भी ठीक है भाई। यानी कि आपका देखो नेपोलियन बोनापार्ट ने जो डायरेक्टरी थी इसे खत्म कब किया? सत्रह सौ निन्यानवे। और ये फ्रांस का सम्राट कब बना? अठारह सौ चार में। तो ये दोनों ही बातें आपकी सही हो गई, ठीक है। तीसरा, वाटरलू में नेपोलियन बोनापार्ट की पराजय हो जाती है और उसको फिर बंदी बना लिया जाता है। तो ये कब होता है? अठारह सौ पंद्रह में वाटरलू, ठीक है। फिर आता है चौथा पॉइंट, फ्रांस के सभी उपनिवेशों में जो दास प्रथा थी ये कब खत्म हुई थी बच्चों? अठारह सौ अड़तालीस में। उसके बाद फ्रांस में महिलाओं को मतदान का अधिकार कब मिला? तो उन्नीस सौ छियालीस में मिला, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों आपको बहुत सारी चीजें पता चल गई। कौन कौन सी? रोबेस्पियर को गिलेटिन पे कब चढ़ाया गया, नेपोलियन बोनापार्ट ने डायरेक्टरी का नियम कब खत्म किया, वो फ्रांस का सम्राट कब बना, वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन बोनापार्ट की पराजय कब हुई, फ्रांस में उपनिवेशवाद और मतलब जो दास प्रथा थी ये खत्म कब हुई, फ्रांस में महिलाओं को मताधिकार कब मिला, सारी चीजें, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन ठीक हो जाएगा? ए वाला सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमारी पांचों बातें सही हैं। इसी प्रकार से इंग्लिश में देखेंगे तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन हमारी बिल्कुल सही है और ऑप्शन ए वाला एकदम राइट है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहते हैं बच्चों कि खाना बदोश वे लोग होते हैं। तो खाना बदोश कौन से लोग होते हैं? देखो नाम से पता चलता है, खाना बदोश जो कि अपनी जीविका के जीविका के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते रहते हैं, ठीक है। खानाबदोश लोग कौन होते हैं? जो कि एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते हैं, इनको बोलते हैं। तो नोमाड्स कौन से गए? ऐसे पीपल जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाते रहते हैं अपने जीवन के लिए, ठीक है। अथवा में देखिए क्वेश्चन दे दिया गया है कि चरवाहों के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। तो चरवा चरवाहों के बारे में सबसे जो जरूरी है वो ये है कि उनका जीवन मायने, एक सेकंड एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, चरवाहों के बारे में सबसे पहली बात तो ये है कि चरवाहे शायद ही कभी इतिहास की पाठ्य पुस्तक के पन्नों में प्रवेश कर पाए हों, ठीक है। चरवाहों के बारे में हमारी हिस्ट्री की बुक्स में नहीं लिखा जाता ज्यादातर। दूसरा, क्योंकि इतिहासकारों के अनुसार या फिर वहां के उस समय के लोगों के अनुसार उनका जीवन मायने ही नहीं रखता था, इसीलिए तो ऑप्शन जो डी है आपका ये करेक्ट हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट हो गया। चलो देखो बच्चों, अभिकथन कारण क्या कहता है? अभिकथन हमसे ये कहता है मनुष्य और नागरिक के अधिकारों की घोषणा को सत्रह सौ नवासी में नेशनल असेंबली के द्वारा अपना लिया गया। कारण, मनुष्य और नागरिकों के अधिकारों की घोषणा अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा से प्रेरित थी, ये भी ठीक है। लेकिन कारण में हमें ये नहीं बताया गया कि नेशनल असेंबली ने ये जो अधिकारों की घोषणा थी ये क्यों मानी, बस ये बता दिया कि भाई अमेरिका की स्वतंत्रता की घोषणा से ये प्रेरित थी। मतलब बातें तो हमारी दोनों सही हैं, लेकिन हमें व्याख्या नहीं दी है इसने कारण में, है ना। तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो असर्शन ठीक हो गया, रीजन ठीक हो गया, एक्सप्लेनेशन इसमें नहीं है, इसलिए बी राइट है। क्वेश्चन नंबर फाइव, अब यहाँ पे देखो बच्चों हमें मिलान दिया गया, बहुत अच्छा मिलान है बच्चों, ठीक है, बहुत अच्छा मिलान है, बस आप एकदम अच्छे से इसको समझते चलिए, ठीक है। देखिए क्या कहा गया है, एक तरफ है शर्तें, ठीक है, और एक तरफ है परिभाषाएं। तो सबसे पहले बच्चों स्टेट जनरल, तो स्टेट जनरल क्या थे बच्चों? ये एक ऐसी विधानसभा है जो फ्रांस के तीन स्टेट का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। कैसी विधानसभा? जो कि फ्रांस के तीनों स्टेट का प्रतिनिधित्व करती है। दूसरा आता है बच्चों नेशनल असेंबली क्या है? तो नेशनल असेंबली बच्चों एक ऐसा निकाय है जिसने राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करने का दावा किया, इसने अपने आप को फ्रांस का प्रवक्ता घोषित किया था ना, और इसीलिए इसने फ्रांस के लिए एक संविधान भी तैयार किया, यानी कि दूसरे का हमारा सी हो गया। फिर तीसरा विधानसभा, तो ये एक ऐसा निकाय है बच्चों जिसने नेशनल असेंबली की जगह ली और ऑस्ट्रिया और प्रशिया पर युद्ध की घोषणा कर दी, यानी कि डी वाला। अब बचा है सम्मेलन, तो सम्मेलन क्या है? ये एक ऐसा निकाय है बच्चों जिसने राजशाही को समाप्त कर फ्रांस को एक गणराज्य घोषित कर दिया, ठीक है। तो पहले का बी है, दूसरे का सी है, तीसरे का डी है और चौथे का ए है। तो देखते हैं किसमें दिया गया है। पहले का ये रहा, देखो पहले का बी, दूसरे का सी, तीसरे का डी और चौथे का ए। ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है बच्चों, आ गया समझ।
अच्छा एक चीज और, अगर आप अभी अभी जो है ना इंपॉर्टेंट नोट्स वगैरह हो गए और पीडीएफ वगैरह लेना चाहते हो तो हमने अपना class 9th का एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया है, ठीक है। आप टेलीग्राम पर जाइए और वहां पे सर्च कीजिएगा स्मॉल लेटर्स में, ठीक है, ऐसे लिख के जे एस के, ठीक है, नाइन्थ, ठीक है, जे एस के नाइन्थ क्लास। जब आप ऐसे सर्च करेंगे तो आपके सामने एक ग्रुप आ जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लेना और उस ग्रुप में आपको मैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस हो गई, ठीक है, इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स हो गए और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट जो नोट्स हो गए वो मैं प्रोवाइड करवाता रहता हूँ, ठीक है। तो आप सभी बच्चे टेलीग्राम पे जाकर या फिर वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें डायरेक्ट आपको मैं लिंक दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप का, आप सभी बच्चे उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक करके लिंक को खोलिएगा, ठीक है, और लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली इस ग्रुप में आ जाएंगे, तो आप भी इसको जरूर से ज्वाइन करें, ठीक है। सारे बच्चे इस ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ओके बच्चों, चलो इंग्लिश मीडियम में आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं, पहले का आपका जो है बी हो जाएगा, दूसरे का आपका सी हो जाएगा, तीसरे का आपका डी हो जाएगा एंड फोर्थ का आपका ए हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए, तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। अब है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस औपनिवेशिक कानून से भारतीय संविधान में बहुत से धाराओं को अपनाया गया? तो बच्चों 1935 का जो भारतीय सरकार कानून आया था, इससे बहुत सारी बातों को भारतीय संविधान ने अपनाया था, ठीक है। तकरीबन आप ये समझो कि भारतीय संविधान का ना 75% जो भाग है वो इसी से लिया गया है, बाकी 6 से 7 और जो कंट्रीज हैं उससे लिया गया है, ठीक है, 20 से लेके 25%। ओके बच्चों, चलिए तो ऑप्शन आपका यहाँ पे ये हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन, यहां पर बच्चों बहुत सारी बातें एक ही बार में आपको मैं समझाने वाला हूं, ध्यान से पढ़ना, ठीक है। देखो बच्चों क्या कहा गया है। सबसे पहली बात, भारतीय संविधान की जो सबसे पहली बैठक हुई थी ये दिसंबर 1946 में हुई। हमें देखो किसके बारे में कथन पढ़ने हैं, संविधान सभा के बारे में, ठीक है। तो संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी बच्चों? ये हुई थी 11 दिसंबर को। कब? ठीक नहीं, ठीक है, 9 दिसंबर को हुई थी बेसिकली, 11 दिसंबर को तो स्थायी वाली हुई थी, तो दिसंबर को, दिसंबर 1946 में हुई थी। दूसरा, भारतीय संविधान की कुल सदस्य संख्या 299 थी। वैसे तो बच्चों तीन सौ नवासी थी, ठीक है, भारत पाकिस्तान के विभाजन से पहले, लेकिन जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हो गया तो पाकिस्तान के जो तकरीबन 90 सदस्य थे वो चले गए, ठीक है, किसमें? पाकिस्तान में। तो भारत में कितने बचे थे टोटल? 299 बचे थे। हमारा भारतीय संविधान बच्चों कब बनकर तैयार हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ को बना था और ये लागू कब हुआ था बच्चों? 26 जनवरी 1950 को। तो अब आपसे पेपर में कोई भी एमसीक्यू पूछा जाए भारतीय संविधान का तो कैसे बताओगे? समझ गए ना एकदम बढ़िया तरीके से, है ना? देखा मैंने कितना आसानी से आपको सारी इंफॉर्मेशन दे दी एक ही जगह पे। तो मतलब कि बी वाला जो ऑप्शन है this is the right answer. Okay बच्चों, चलो क्वेश्चन नंबर 7 पढ़ते हैं। इंग्लिश में ये सब कुछ सही है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के बारे में, तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट है। चलो क्वेश्चन नंबर 8 देखो, लोगों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी स्वतंत्रता दी गई है। भारत का कोई भी आधिकारिक अपना धर्म नहीं होगा एक देश के नाते। राज्य सभी धर्मों की समान भावना रखेगा। तो ये किसके अंतर्गत होता है बच्चों? पंथ निरपेक्ष शब्द के अंतर्गत। अर्थात पंथ निरपेक्ष हमें यह कहता है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है, एक देश यानी भारत का कोई धर्म नहीं होगा और भारत जो है वो सभी धर्मों का समान सम्मान करेगा। ठीक है, तो people have complete freedom to follow any religion. India has no not official religion and that the gives equal respect to all religious. तो ऑप्शन डी सेकुलर। अब क्वेश्चन नंबर 9 देखो, हमें नीचे ना एक रिक्त स्थान दिया गया है और इन दोनों ही रिक्त स्थान में केवल एक ही शब्द आएगा, वो आपको चयन करना है। तो देखो हुआ क्या था, हुआ ये कि इस देश के जनरल परजे-, अ, परवेज मुशर्रफ ने अक्टूबर 1999 में सैनिक तख्तापलट की अनुवाई की और वर्ष 2002 में लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के जरिए इस देश का संविधान बदल, अ, बदल डाला और अपने आप को वहां का नेता घोषित कर दिया। ठीक है, तो ये किसने किया था बच्चों? ये पाकिस्तान की बात है। जैसे ही आपने देखा जनरल परजे-, अ, परवेज मुशर्रफ, यानी कि पाकिस्तान की बात हो रही है, है ना बच्चों? इतना तो सभी को पता होगा, है ना। चलो यहाँ पे देख लेंगे तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ओके, तो अब हम बात करते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर टेंथ, और बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। देखिए क्या कहा गया है, भारतीय संविधान निर्माण में निम्नलिखित नेताओं और उनकी भूमिका का मिलान कीजिए। तो एक तरफ हमें भारतीय संविधान के कुछ नेताओं के नाम दिए गए हैं और एक तरफ उनकी भूमिका दी गई है। ठीक है, तो देखो बच्चों, इसमें जो आपको सबसे पहले आसान लगता है आप उसको मैच कर लो। जैसे कि मुझे पता है आपको ये तो पता होगा कि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं ये कौन थे? ये हमारी भारतीय संविधान सभा की जो प्रारूप कमेटी थी, ठीक है, इसके अध्यक्ष थे। तो ये तो आप सभी को पता है, यानी कि तीसरे, दूसरे का आपका सी हो गया। फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में भी आपको पता होगा क्या, कि ये भारतीय संविधान सभा की जो परमानेंट अध्यक्ष थे ये वो थे, और इन्हें चुना गया था 11 दिसंबर 1946 को। ठीक है, फिर आता है मोतीलाल नेहरू जी पे। तो ये कौन थे बच्चों? इन्होंने 1928 में भारतीय संविधान सभा की मांग की थी। और उसके बाद श्रीमती सरोजिनी नायडू, तो ये संविधान सभा की एक मेंबर हैं। बस ठीक है, तो यानी कि पहले का आपका डी मिलेगा, ये रहा, दूसरे का आपका सी, तीसरे का ए और चौथे का बी, तो ऑप्शन आपका ए वाला करेक्ट हो गया। ठीक है, चलो इंग्लिश में देख लो, लीडर एक तरफ दिए गए हैं, इनका रोल एक तरफ दिया गया है और मिलान करेंगे तो पहले का आपका डी हो जाएगा, दूसरे का सी हो जाएगा, तीसरे का ए हो जाएगा, चौथे का बी हो जाएगा, तो ऑप्शन ए हो गया। ओके बच्चों, आ गया एकदम मस्त तरीके से समझ। देखो ग्यारहवां क्वेश्चन, कौन सा हरित क्रांति का लाभ नहीं है? तो बच्चों जो हरित क्रांति आई थी भारत में उसका कई लाभ हुए थे, तो दो या चार नंबर में लाभ आ सकते हैं। तो कौन कौन से लाभ हुए? सबसे पहला तो ये लाभ हुआ कि अधिक से अधिक मात्रा में हमने अनाज उत्पादन कर लिया था। ठीक है, इसकी वजह से कृषि और उद्योग जो थे वो और ज्यादा विकसित हो गए और साथ ही साथ किसान जो थे वो अमीर हो गए, उनकी स्थिति अच्छी हो गई। तो लाभ कौन सा नहीं है बच्चों? वो है बी वाला कि मिट्टी की उर्वरता कम हो गई। मिट्टी की उर्वरता कम होना ये तो निगेटिव में आ गया, ये तो इसकी हरित क्रांति की क्या हो गई, हानि हो गई, यानी कि बी वाला आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, तो which of the following is not benefit of green revolution, तो ऑप्शन बी वाला। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में निम्नलिखित में से कौन सा जो संकेत है ये आर्थिक गतिविधि की पहचान करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है? किसकी? आर्थिक गतिविधि के लिए। तो आर्थिक गतिविधि के लिए सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पे दिया गया है, विलास गांव के बाजार में मछली बेचता है। अब भाई गांव के बाजार में मछली बेच रहा है यानी कि वो पैसा कमा रहा है बाजार में मछली बेच के, तो ठीक है। इसके अलावा जो हमारा तीसरा वाला है कि आ, सकल एक निजी कंपनी में काम करता है, कंपनी में काम करेगा तो पैसा तो कमाएगा ही, ये भी हो गया, यानी कि डी वाला ऑप्शन होगा। संकेत एक और संकेत तीन, इनसे हमें पता चलता है कि आर्थिक गतिविधि हो रही है। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका आंसर यहाँ पे एकदम बहुत अच्छे से कंप्लीट। अब इसी तरीके से इंग्लिश में देख लेंगे, यहाँ पे ये रहा आपका, तो इसमें फर्स्ट एंड थर्ड से पता चल जाता है ऑप्शन डी। अब है क्वेश्चन नंबर थर्ड ज्योग्राफी से, वह महासागर जिसका नाम भारत यानी कि इंडिया के नाम पर रखा गया, तो भारत का नाम क्या है बच्चों? हिंद, इसीलिए महासागर का क्या नाम होगा? हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशियन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अभिकथन हमसे ये कहता है कृषि में कुछ विशेष श्रम या फिर द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में चले गए, यानी कि कृषि में कुछ विशेष काम जो थे वो द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में चले गए। कारण क्या था कि हाल के वर्षों में ही प्रच्छन्न बेरोजगारी के कारण आंशिक रूप से कृषि पर जनसंख्या की निर्भरता गिरावट आई। इस प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो इसी वजह से जो थे लोग कृषि को छोड़ छोड़ के कहाँ जा रहे थे, आ, आ, शहरों में चले जा रहे थे एक प्रकार से। ठीक है, तो यानी कि द्वितीयक तृतीयक क्षेत्र में कृषि के जो करने वाले लोग थे इनके जाने का कारण क्या था, बेरोजगारी और पैसा कम होना। तो बात सही है, अभिकथन एक कारण आर दोनों सत्य हैं और आर एक की सही व्याख्या भी करता है। ओके, तो इस इस प्रकार से दोनों सही है और व्याख्या भी है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा।
अब यहाँ पे दिया गया बच्चों एकदम हमें सही मिलान करना है। यहाँ पे दो स्तंभ है, स्तंभ एक और दो, ठीक है। तो देखो ध्यान से समझना, अच्छे से समझ जाओगे। सबसे पहले दिया गया बच्चों स्तंभ एक में स्थायी पूंजी। अब स्थायी पूंजी का मतलब होता है कि जो आपके पास कम से कम आने वाले 40-50 साल या 100 साल तक रहे। तो जो हमारे घर होते हैं, यानी कि किसी प्रकार का जो भवन है वो हमारे पास कई सैकड़ों सालों तक रहता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा। मानव पूंजी की जहां तक बात रही तो मानव पूंजी जो है, जो हमारी खुद की पूंजी होती है, यानी कि हमारा ज्ञान और हमारा कौशल, ठीक है। फिर एक कार्यशील पूंजी, कार्यशील पूंजी को क्या बोलते हैं बच्चों? कार्यशील पूंजी होती है नगद, यानी कि आप जब से दिहाड़ी मजदूरी वगैरह वाले को देखते हो ना, तो वो कार्यशील पूंजी होती है, ओके। और श्रम क्या होता है? श्रम तो बेसिकली आप पूरे महीने का काम करते हैं तब आपको जो सैलरी मिलती है, जो वेतन मिलता है, उसको बोला जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन जो बी होगा, पहले का सी, दूसरे का डी, तीसरे का ए, चौथे का बी, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं, ये रहा आपका कॉलम वन, जिसमें पहले का आपका सी है, दूसरे का आपका डी है, तीसरे का आपका ए है और चौथे का आपका बी है। तो ये रहा आपका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16। अब इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़िए बच्चों, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन है इस वाली वीडियो में, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला था ये वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। देखो बच्चों, सबसे पहली बात हमसे क्या कही गई है कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर। तो सबसे पहली बात बिल्कुल सही है, भारत का क्षेत्रफल इतना ही है। दूसरा, भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई 3214 किलोमीटर है, यानी कि जम्मू और कश्मीर से लेके अगर आप नीचे की तरफ आते हैं तमिलनाडु की तरफ, तो ये जो लंबाई है ये कितनी है, 3214 किलोमीटर। उसके अलावा भारत की पूरब से पश्चिम तक की चौड़ाई 2933, यानी कि पूरब, तो ये है हमारा यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश और इधर यहाँ पे गुजरात, तो ये जो डिफरेंस है ये कितना है, 2933 किलोमीटर। उसके बाद भारत भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.4% है, यानी कि भारत का जो एरिया है ना क्षेत्रफल, वो विश्व में लगभग 2.5% है। उसके बाद भारत की जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या के 17.5% है, अर्थात पूरे विश्व में, पूरी पृथ्वी पर अगर 100 लोग रहते हैं तो उसमें से 17 लोग भारत में, अगर 1000 लोग रहते हैं तो उसमें से 175 लोग भारत में, अगर 1 करोड़ लोग रहते हैं तो उसमें से सत्रह, साढ़े सत्रह लाख भारत में रहते हैं, ठीक है। तो भारत का क्षेत्रफल, ठीक है, दक्षिण से उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई, पूरब से पश्चिम तक की लंबाई, ठीक है, और आपकी ये दोनों पॉइंट सभी के सभी सही हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी 1 2 3 4 5 सब सही हो जाएंगे बच्चों, ठीक है। चलो इंग्लिश में देखो एक बार, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा सबके सब सही हैं। आप इसे पढ़ लेना केयरफुली, ऐसा नहीं कि मैंने पढ़ा ही नहीं इंग्लिश में तो आप निकल लिए, ना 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 ना, पढ़ के जाना है। तो ऑप्शन आपका डी वाला जो है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
चलो क्वेश्चन नंबर 17, सिंधु जल समझौता किस वर्ष हुआ जिसमें भारत जो है वो इस नदी तंत्र से कुल जल का 20% उपयोग करता है? तो सिंधु नदी समझौता बेसिकली पाकिस्तान के साथ में हुआ। अब ये हुआ कब था? तो ये 1960 में हुआ था। कब हुआ था? 1960 में। अब इसमें मैंने अथवा लिया हुआ है बच्चों, मिलान हमें सही पहचानना है कौन सा सही है। तो देखो बच्चों, मैंने आपको बताया है झील का नाम और राज्य के बारे में, ठीक है। सबसे पहले ऊपर की बात करेंगे तो ऊपर में जो चिल्का झील है ये उड़ीसा में है आपकी। फिर आपका कोलेरू झील आती है तो ये आपकी है आंध्र प्रदेश में, और इसके नीचे आती है पुलकिट झील जो कि आपकी तमिलनाडु में, यानी कि जो आपका डी वाला ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से देख लीजिए, ये रहा आपका option number D is the correct. अब है क्वेश्चन नंबर 18, अभिकथन कहता है गुजरात के अरुणाचल प्रदेश के समय में 2 घंटे का अंतर है। अर्थात अरुणाचल प्रदेश से जब आप इधर गुजरात की तरफ आते हैं तो इसमें जो टाइम पीरियड में डिफरेंस है वो कितना है, टोटल और टोटल 2 घंटे का। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए क्योंकि 82 डिग्री 30 पूर्वी देशांतर रेखा को भारत की मानक यामोत्तर रेखा माना जाता है। गलत, मतलब देखो ये तो ठीक है कि 2 घंटे का अंतर होता है, ठीक है, ये भी ठीक है कि इस देशांतर रेखा को भारत की मानक यामोत्तर देशांतर रेखा माना जाता है, लेकिन कहीं पर भी ये नहीं बताया कि 2 घंटे का अंतर क्यों होता है। मैं आपको बताता हूँ, 2 घंटे का अंतर इसलिए होता है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के बीच में टोटल जो है ना वो 30 देशांतर का वो पाया जाता है, डिफरेंस पाया जाता है। अब जो सूर्य की किरणें होती हैं उससे एक देशांतर को पार करने के लिए टोटल 4 मिनट लगते हैं, ठीक है। अब इन्हीं को आप 30 को 4 से मल्टीप्लाई कर दो तो आएगा 120 मिनट, इसीलिए टोटल 2 घंटे का डिफरेंस है। तो यानी कि हमारी बातें तो सही हैं, लेकिन यहाँ पे जो आर है वो एक ही व्याख्या नहीं करता है, ठीक है। चलो अब इसी प्रकार से इंग्लिश में देख लेंगे, है तो दोनों ठीक लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसलिए बी सही है। अब एक बार फिर से हमारा एक और मिलान आ गया है। इस वीडियो में मिलान मैंने ज्यादा इसलिए लिए हैं ताकि अगर पेपर में आ गया ना तो करके आना है आपको, ठीक है। तो एक तरफ स्तंभ 1 है, दूसरा स्तंभ 2 दिया हुआ है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे सबसे पहले बरकान क्या है भाई, तो जो बरकान है ये क्या है, ये बेसिकली जो अर्ध चंद्राकार बालू के टीले जो हैं वो होते हैं। दोआब क्या है, तो दो नदियों के बीच के भाग को दोआब कहा जाता है, जैसे कृष्णा तुंगभद्रा के बीच को दोआब कहते हैं, या फिर विजयनगर साम्राज्य था, ठीक है। तराई क्या होता है, तो तराई बेसिकली जो है ये दलदली क्षेत्र होता है, और दक्कन ट्रैप काली मृदा को बोला जाता है। यानी कि ए वा, बी वाला सही आंसर हो जाएगा, ए का 3, बी का 4, सी का 1, डी का 2, ओके। इसी प्रकार से इंग्लिश मीडियम में देख लो बच्चों, आपका ए का हो जाएगा यहाँ पे थर्ड, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट और इसका आपका सेकंड वाला, तो ऑप्शन बी हो गया। अब हमारा एक लास्ट एमसीक्यू बचता है कि नीचे दिए गए विकल्पों के आधार पे आपको हिमालय पर्वत की जो कई श्रृंखलाएं हैं उसमें से ये देखना है कि ये विशेषता किस हिमालय पर्वत की है। ओके, तो सबसे पहले बच्चों ये जो श्रृंखला है हिमालय पर्वत की, ये हिमालय पर्वत की बाहरी श्रृंखला है, ठीक है। यहाँ पर दून नामक घाटियां पाई जाती है, जैसे देहरादून हो गए, पाटली दून हो गए, इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ के शिखरों की ऊंचाई बहुत ही कम होती है, 900 से लगभग 1000 मीटर ही तक होती है। तो किसकी बात हुई है बच्चों? शिवालिक हिमालय की। किसकी? शिवालिक हिमालय पर्वत श्रृंखला की। अब इंग्लिश में देख लेंगे तो ये सभी किसको बताते हैं? ये हिमालयन माउंटेन रेंज जो है शिवालिक, उसको बताते हैं, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से हमने अपना ये वाला भी जो था इसको कंप्लीट यहाँ पे कर लिया है। अब आप सभी बच्चे ध्यान से सुनना जो भी आपके साथ मैं आप भी आपको बताने वाला हूँ। देखो अभी तक सेक्शन नंबर ए के मैंने आपको टोटल जो वो 20 एमसीक्यू बता दिए। आप सभी बच्चे मुझे कमेंट में बताओ कि 20 में से आपने कितने एमसीक्यू क्वेश्चन के जो आंसर थे वो सही दिए। इसके अलावा आप सभी बच्चों से मैं फिर से गुजारिश करूंगा कि आप सभी हमारे नाइन्थ क्लास के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर करना। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ ही साथ आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं जे एस के इलेवेंथ, ठीक है, ऐसे आप सर्च करना जे एस के इलेवेंथ क्लास और जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन करना। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं बच्चों क्योंकि अब हम इसमें बहुत सारी वीडियोस और बहुत सारी जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ हैं वो अपलोड किया करेंगे, ठीक है, तो आपको भी फायदा मिलेगा। ओके, तो अब हम बात करते हैं बच्चों इस पेपर के अपने अगले सेक्शन की, खंड नंबर खा यानी कि सेक्शन नंबर बी। अब सेक्शन बी में दो नंबर के टोटल हमारे चार क्वेश्चन होने वाले हैं, तो बड़े ध्यान से देखो। क्वेश्चन 21 हमारा क्या कहता है कि जो नमामि गंगे परियोजना थी ये क्या थी, ठीक है। तो नमामि गंगे परियोजना, ये परियोजना एक एकीकृत संरक्षण मिशन है। कैसा मिशन? संरक्षण यानी कि सुरक्षा देने वाला मिशन है, जो कि भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा से संबंधित था। अब क्या था गंगा से संबंधित? तो गंगा नदी जो बहुत ज्यादा प्रदूषित थी उसके प्रदूषण के प्रभाव को कम करना इसका लक्ष्य था, इसका उद्देश्य था, और उसके कायाकल्प को पूरा करना यानी कि उसे साफ करना। दूसरा पॉइंट, राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एनआरसीपी उन्नीस सौ पचानवे में आई, जिसने नदियों के जल प्रदूषण को कम करने के लिए और जल की गुणवत्ता को सुधार करने के लिए काम शुरू किया। तो एक तो ये पता चल गया नमामि गंगे परियोजना क्यों चलाई गई और एनआरसीपी यानी कि राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना कब आई, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, नदियों के आर्थिक महत्व की विवेचना कीजिए। तो नदियों का आर्थिक महत्व क्या होता है भाई? बहुत महत्व आर्थिक। कैसे? देखो, नदियों का जो जल है ये भगवान का दिया हुआ एक प्राकृतिक संसाधन है और अनेक मानवीय क्रियाकलापों के लिए इसका उपयोग होता है। अब देखो, नदियों के तट प्राचीन काल से ही बहुत सारे लोगों के निवास स्थान रहे हैं। तो आर्थिक महत्व क्या हो गया कि लोग यहाँ पे बसते हैं और अपनी फैमिली को, फैमिली के साथ रहते हैं। ये गांव अब बड़े बड़े शहरों में बदल चुके हैं, जैसे आपने सुना होगा वाराणसी, ठीक है, तो वो भी तो उसी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। आपने सुना है हरिद्वार के बारे में, तो वो भी तो ऐसे बचा ब, बसा हुआ है, है ना। अब ये सभी आर्थिक गतिविधियों के केंद्र ले चुके हैं। उसके बाद इससे सिंचाई हो सकती है, नौ संचालन यानी कि नाव वगैरह चलती है इसमें, और नदियों से बिजली वगैरह बन सकती है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो इसीलिए नदियों का आर्थिक महत्व होता है बच्चों, ठीक है। तो देख लेंगे आपका क्वेश्चन वन क्या है, नमामि गंगे प्रोजेक्ट क्या था, तो यहाँ से पढ़ लीजिए। And discuss the economic importance of rivers, तो उसके बारे में यहाँ से पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन कि बच्चों जो घुमंतु समुदाय है इन्होंने अपने स्थान क्यों बदले, अर्थात घुमंतु समुदाय अपने स्थान क्यों बदलते रहते थे? क्योंकि बच्चों वनों में पशुओं को चराने पर अब रोक लगा दी गई थी। जो अंग्रेजों ने नए वन कानून लागू किए थे ना, तो उन्होंने कहा था कि अब जो भी चरवाहे हैं वो किसी भी प्रकार से पशुओं को नहीं चराएंगे जंगलों में, तो इसीलिए अब वो घूम घूम के अपने वन मतलब घूम घूम के पशुओं को चराने लगे। वनों में आने जाने का समय तय कर दिया गया था कि इस समय से इसी समय तक जो है आप वन में जा सकते हैं, ठीक है। जंगलों में जाने के लिए अब जो है इन्हें परमिट लेना पड़ता था और कोई भी चरवाहा जाता था तो लोग उन्हें परमिट देते नहीं थे, ठीक है। जलावन लकड़ी नहीं ले पाते थे क्योंकि भाई अंग्रेजों ने पूरी तरीके से जंगलों को अपने कब्जे में ले लिया था, है ना। तो इसीलिए घुमंतु समुदाय अपने स्थानों को बदलते रहते थे, है ना। तो why do nomadic communities change their location every time, तो ये इसलिए चेंज करते थे। क्वेश्चन नंबर 23, देखो बच्चों भारत जो है ये एक लोकतांत्रिक देश है। कथन की पुष्टि के लिए दो तीन विशेषताओं का उल्लेख करो। सही बात है भाई, हमारा प्यारा भारत, महान भारत एक लोकतांत्रिक देश है। क्या विशेषता है इसकी? सबसे पहली विशेषता तो ये है कि भारत में जो प्रमुख फैसले लिए जाते हैं उसकी शक्ति होती है जनता के हाथ में, और जनता चुनती है अपने नेता को। जैसे कि हमारे पीएम जी हैं नरेंद्र मोदी जी, तो उन्हें हमने चुना है, है ना। तो ये हमारे क्या हो गए, निर्वाचित नेता हो गए। तो वही बात है यहाँ पे। दूसरा, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावी मुकाबला, सार्वजनिक वयस्क मताधिकार, अर्थात जो लोकतंत्र देश होता है वहां पे बिना किसी डर भय के स्वतंत्र रूप से और बिना किसी पक्षपात के निष्पक्ष तौर पे चुनाव होते हैं और हर व्यक्ति को मताधिकार दिया जाता है अपने नेता को चुनने के लिए। एक व्यक्ति का एक वोट का मोल होता है। कानून का शासन होता है यहाँ पे, साथ ही नागरिकों को अधिकार दिए जाते हैं। शासन में सभी की बराबरी समान होती है क्योंकि हम मत के आधार पे अपना नेता चुनते हैं, है ना। हो गया आंसर बच्चों, ठीक है।
चलो इसी को इंग्लिश में देख लेंगे। तो mention two three characteristics to support the statement main features of democratic governance, ठीक है। मेन फीचर्स क्या है, तो ये रहे आपके सामने, आप पढ़ सकते हो। अब बच्चों देखो यहाँ पे आपकी बहुत सारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगी, कम से कम आप मान लो कि दस तो एमसीक्यू हो जाएंगे आपकी सिर्फ इन्हीं तीन चार लाइन में। कैसे, पालमपुर कृषि को, पालमपुर में कृषि को कुल कितने भागों में बांटा जाता है, तो पालमपुर में कृषि को तीन भागों में बांटते हैं। एक तो वर्षा ऋतु यानी कि खरीफ, शरद ऋतु यानी कि रबी, ग्रीष्म ऋतु यानी कि जायद। अब ध्यान से देखो, वर्षा ऋतु यानी कि खरीफ की बात कर रहे हैं, तो वर्षा ऋतु, ये जो खरीफ ऋतु है ये कब से कब तक होती है बच्चों, जुलाई और अक्टूबर, ज्यादा से ज्यादा ये दो से तीन ही महीने चलती है, ठीक है। अब इसमें मुख्यतः कौन कौन सी फसल उगाई जाती है वर्षा ऋतु यानी कि खरीफ, खरीफ ऋतु में, तो आपने गांव में देखा होगा कि बाजरा हो गई, मकई हो गई, ये सभी इसमें उगाए जाते हैं, ठीक है। चावल हो गया, क्योंकि बारिश ज्यादा होती है इस टाइम पे तो चावल धान की खेती होती है। कपास हो गई, गन्ना हो गए, जिन्हें ज्यादा पानी चाहिए वो उगाए जाते हैं। साथ ही तंबाकू हो गया, ज्वार हो गया, ये सभी खरीफ ऋतु में आते हैं, ठीक है। दूसरी ऋतु है शरद यानी कि रबी ऋतु। अब शरद यानी कि ठंडी कब पड़ती है, अक्टूबर से शुरू हो जाती है और तकरीबन फरवरी मार्च तक चलती है। अब सर्दियों में भाई गेहूं की खेती होती है, दाल की खेती होती है, आलू की खेती होती है, सरसों की खेती होती है, है ना। तो ये रबी हो गया। उसके बाद ग्रीष्म ऋतु यानी कि जायद ऋतु, तो ये मार्च और जून मात्र तीन से चार महीने तक चलती है। इस टाइम भी आपने देखा होगा गर्मियों की छुट्टियां होती हैं तो आप भी नाना नानी के घर जाते हैं, है ना, अपने गांव जाते हैं, तो आप तरबूज खाते हैं, खीरा खाते हैं, विभिन्न प्रकार की हरी हरी पत्तियों वाली सब्जियां खाते हैं, ठीक है, फल वगैरह खाते हैं ज़्यादातर। तो ये जायद ऋतु में ही होता है, ठीक है। अब आपसे एमसीक्यू में कैसे भी क्वेश्चन आ जाए, बताओ बाजरा किस टाइप की ऋतु का एग्जाम्पल है, बताओ आलू किस टाइप की ऋतु का एग्जाम्पल है, खीरा किस टाइप की ऋतु का एग्जाम्पल है, तो कब कब कौन कौन सी ऋतु आती है, तो अब आप नहीं भूलना चाहिए, ठीक है ना। मैंने देखो एकदम बहुत अच्छे से सारी चीजें एक ही जगह पे लिखी हुई हैं ताकि आपको समझा सकूं बढ़िया तरीके से, ठीक है। इसलिए मैंने बोला था ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इंग्लिश में देख लेंगे, in how many parts in agriculture divide, divide in Palampur, तो कौन कौन से तीन आ जाते हैं, ठीक है। एक तो है खरीफ, फिर रबी, फिर जायद। ओके, तो इस तरीके से बच्चों इस पेपर का जो हमारा खंड नंबर बी था, जिसके अंदर दो नंबर के हमारे चार क्वेश्चन थे, वो कंप्लीट हो गया। अब हम शुरू करेंगे बच्चों इस पेपर के अपने अगले और इंपॉर्टेंट सेक्शन, खंड नंबर गा यानी कि सेक्शन नंबर सी। अब सेक्शन सी में तीन नंबर के टोटल हमारे पांच क्वेश्चन होने वाले हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आज के पेपर के लिए, ठीक है। देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। पहले क्वेश्चन में कहा गया है कि जो हिमालय पर्वत है ये भारत के लिए वरदान है। जैसे भगवान किसी को वरदान देते हैं ना, वैसे ही भारत के लिए वरदान है ये हिमालय पर्वत। ऐसा क्यों है बच्चों, तो आपको ये बताना है। तो हिमालय भारत के लिए वरदान स्वरूप है। क्यों भाई? क्योंकि सबसे पहली बात, ये भारत को अवजीतित सीमा प्रदान करता है, यानी कि हिमालय एक ऐसी सीमा भारत को प्रदान करता है जिससे कोई भी कंट्री हिमालय की तरफ उसकी उस एरिया से आक्रमण नहीं कर सकता। दूसरा, मानसूनी हवाओं को रोककर भारत में वर्षा का कारण बनता है। जो मानसूनी हवाएं हैं ये हिमालय की तरफ से आती हैं, अब बीच में हिमालय पड़ जाता है तो वो वापस से टकरा के लौट जाती हैं, इसीलिए भारत में वर्षा का ये कारण बनते हैं। दूसरा, हिमालय पर्वत से बहुत सारी सदा नीरा नदियां, सदा सदा नीरा का मतलब हो गया जो बारहमासी नदियां होती हैं, इन नदियों का स्रोत है हिमालय। साथ ही प्राकृतिक संसाधनों का अक्षय भंडार है हिमालय। सुंदर सुंदर घाटियां और स्वास्थ्यवर्धक आश्रयों का स्थल है हिमालय। और हिमालय का तो हमारे शास्त्रों में भी वर्णन है बच्चों, आपने पढ़ा होगा, है ना। दूसरा क्वेश्चन अथवा वाला देखो, हिंद महासागर में भारत का केंद्रीय, भारत की जो केंद्रीय स्थिति है इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त होता है? तो हिंद महासागर जो कि भारत का ही महासागर कह सकते हैं, तो ये महासागर भारत को कैसे लाभ प्रदान करता है? तो कई तरीके से लाभ प्रदान करता है बच्चों, कौन कौन से? सबसे पहला पॉइंट, हिंद महासागर में कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसकी तटरेखा इतनी लंबी हो। आपको पता है भारत की तटरेखा कितनी है? 7516 किलोमीटर की है, ठीक है, कितनी? 7516। इसमें से आधी तटरेखा जो हमारा वेस्टर्न घाट है इधर का, और इधर का जो हमारा ईस्टर्न घाट है, इतनी तटरेखा तो किसी और देश की नहीं होगी हिंद महासागर के लिए, ठीक है। समुद्री मार्ग से भारत जो है यूरोप, पश्चिमी एशिया, पूर्वी एशिया, अफ्रीका जैसे राष्ट्रों से व्यापार कर सकता है। और बहुत सारे जो ये कंट्री अगर व्यापार करेंगी दक्षिण एशिया यानी कि भारत के आसपास के देशों से, तो उससे भारत से होकर ही गुजरना पड़ेगा। अब भारत में आके रुकेगा तो भारत तो भैया टैक्स तो मांगेगा ही, तो भारत ऐसे और मजबूत होता है। इन सभी लाभों से भारत से जुड़े होने के कारण भारत के नाम पर ही इस महासागर का नाम हिंद महासागर रखा गया बच्चों। तो पेपर में तीन नंबर में अगर क्वेश्चन आ जाए कि हिंद महासागर का नाम हिंद महासागर क्यों पड़ा, तो भी आपको सेम आंसर लिखना है, ठीक है। चलो इंग्लिश में देखो सारे क्वेश्चन कि the Himalayas are a boon for India, तो क्यों आ, कैसे है आप यहां से पढ़ सकते हैं सारे point. And then how does India benefit from its central location in the Indian Ocean, तो कैसे है आप इन सभी को यहां से देख सकते हैं, ठीक है, ये रहा। ओके, चलिए अगला आ जाता है क्वेश्चन नंबर 26, फ्रांसीसी क्रांति ने दुनिया के लिए क्या विरासत छोड़ी? तो जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी इसने दुनिया के लिए क्या विरासत छोड़ी? सबसे पहला तो फ्रांसीसी क्रांति जब खत्म हुई तो उसने पहली विरासत ये छोड़ी कि जो सामंती विशेष अधिकार थे ये खत्म करवा दिए। दूसरा, फ्रांसीसी क्रांति से हमें स्वतंत्रता के आदर्श मिले, हमें समानता के बहुत सारे सिद्धांत मिले, हमारे अंदर लोकतंत्र की भावना विकसित हुई, लोकतंत्र के विचार विकसित हुए। तो ये सभी फ्रांसीसी क्रांति की विरासत है।
ठीक, इन्हीं को इंग्लिश में देखेंगे, what legacy did the French Revolution leave for the world, तो ये लेगेसी वर्ल्ड के लिए ये छोड़ के गई है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 27, अब इसमें कहा गया बच्चों कि जो हमारा भारतीय संविधान है, ठीक है, इसकी मुख्य विशेषताएं क्या हैं। तो भाई भारतीय संविधान की जितनी विशेषताएं बताएं उतनी कम है। कैसे? सबसे पहली विशेषता है भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों को मूल अधिकार दिए गए हैं। कितने? टोटल 6 मौलिक अधिकार। अच्छा, आप सभी बच्चों से मेरा एक क्वेश्चन है, कौन सा बच्चा मुझे कमेंट में ये बताएगा कि हमारे भारतीय संविधान ने जो हमें ये 6 मौलिक अधिकार दे रखे हैं, ठीक है, ये 6 मौलिक अधिकार दे रखे हैं, इनके नाम क्या क्या हैं, ठीक है। जो बच्चा इन सभी 6 मौलिक अधिकारों का नाम हिंदी या इंग्लिश में एकदम सही सही लिख के बताएगा, उस बच्चे के कमेंट को मैं पिन करूंगा, ठीक है, और हार्ट भी दूंगा ताकि और भी बच्चों को पता चल जाए कि उन मौलिक अधिकार का नाम क्या है। तो अगर आप भी चाहते हो अपने कमेंट को पिन करवाना तो फटाफट से आ जाओ और आंसर करो इन 6 मौलिक अधिकारों के नाम को। ओके, चलो, आ, तो यहाँ पे क्या हो गया, पहली विशेषता मौलिक अधिकार दिए गए हैं। दूसरा, हमारा देश लोकतांत्रिक गणराज्य है, यह संविधान में कहा गया है। संघीय सरकार होगी, यानी कि एक तो स्टेट लेवल की गवर्नमेंट होगी और दूसरी जो है वो नेशनल लेवल की गवर्नमेंट होगी, यानी कि राष्ट्रीय स्तर पे, जैसे सीएम और पीएम होते हैं, ठीक है। संसदात्मक सरकार होगी, यानी कि लोकसभा राज्यसभा होंगी। साथ ही पंथ निरपेक्ष राज्य होगा। पंथ निरपेक्ष मतलब क्या होता है कि किसी देश का जब अपना कोई धर्म ना हो, सभी धर्मों को समान रूप से देखना, ठीक है। स्वतंत्र और बिना भेदभाव वाली न्यायपालिका होगी, राज्य के नीति सिद्धांत होंगे, ये चीजें हैं इसमें, ठीक है। समझ गए बच्चों? इसी को इंग्लिश में देख लीजिए, what are the main features of Indian constitution, तो क्या फीचर्स हैं इसके, ये रहे आपके सारे पॉइंट। ओके बच्चों, चलो आगे बढ़ेंगे। अब आ जाता है शिवालिक की 3 विशेषताएं बताओ। तो बच्चों शिवालिक के बारे में आ, आपको मैं वैसे भी पहले बता चुका हूं, ठीक है। देखो शिवालिक जो है ये 10 से लेके पंज-, आ, 50 किलोमीटर तक फैला, आ, फैला हुआ हिमालय श्रेणी का एक भाग है, ठीक है, जिसकी ऊंचाई 900 से 1100 मीटर की है। अब ये श्रृंखलाएं उत्तर में स्थित मुख्य हिमालय की श्रृंखलाओं से जो नदियां हैं इनके द्वारा लाई गई असंपीड़ित जो अवसाद है इससे बनते हैं। इसके अलावा निम्न हिमालय और शिवालिक के बीच स्थित लंबवत घाटियों को हम दून के नाम से जानते हैं, जैसे कि देहरादून, कोटली दून और पाटली दून, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये हो गया। इंग्लिश में tell 3 features of Shivalik, तो शिवालिक की 3 विशेषता क्या है आप यहां से पढ़ सकते हो। अब क्वेश्चन नंबर 29 हमारे, अ, उससे लिया गया है, अ, इकोनॉमिक्स से। तो 29 में मैंने अथवा भी ले रखा है ताकि आपको एक क्वेश्चन और समझा सकूं, ठीक है।
1960 के दशक के अंत में जो हरित क्रांति आई थी, इसने भारतीय कृषि पर डाले क्या प्रभाव थे, विश्लेषण कीजिए। तो 1960 के दशक में जो हरित क्रांति भारत में आई थी, इसने बहुत प्रभाव डाले। क्या प्रभाव डाले? सबसे पहली बात बच्चों, हरित क्रांति ने भारतीय कृषकों को ज्यादा उपज वाले बीज, जिसे हम बोलते हैं एच वाई वी, ठीक है ना, तो इन सभी बीजों के द्वारा चावल और गेहूं की जो कृषि थी इसको करने के तरीके सिखाए। तो चावल गेहूं की कृषि को अच्छे तरीके से, अच्छी उपज वाले बीज के तरीके से खेती करना किसने सिखाया? हरित क्रांति ने। दूसरा, जो हमारे परंपरागत बीज थे इनकी तुलना में ये जो एच वाई वी वी बीज थे ये अधिक उपज देने वाले बीज हुए, ठीक है। दूसरा, किसानों ने कृषि में ट्रैक्टर, फसल काटने के लिए मशीनों का उपयोग भी हरित क्रांति के दौरान ही आरंभ किया था, ठीक है। चौथा, रासायनिक खादों का उपयोग और रसायनों का, कीटनाशकों का ज्यादातर उपयोग इसी हरित क्रांति के दौरान उपयोग हुआ था। साथ ही इन सभी उपयोगों के नए नए उपयोगों की वजह से कृषि उत्पादन दुगना हो गया। जहां पहले अकाल पड़ा था, अब वहां भारत के पास में खाना बहुत ज्यादा हो गया था, अनाज बहुत हो गया था, ठीक है। तो ये है हरित क्रांति का भारतीय कृषि पर प्रभाव। ओके, अब अथवा देखो, आर्थिक क्रियाएं किन्हें कहते हैं तथा आर्थिक क्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं। तो भाई आर्थिक क्रियाएं किन्हें कहते हैं, आओ बच्चों ध्यान से समझ लेते हैं। देखो ये अथवा में दिया गया है। सबसे पहले आर्थिक क्रियाएं वह सभी क्रियाएं जो कि राष्ट्रीय आय में मूल्यवर्धन करती हैं, आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। अर्थात वे सभी कार्य जो हमारी राष्ट्रीय आय में मूल्यवर्धन करती हैं आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। अब ये दो प्रकार की होती है बच्चों, एक तो होती है बाजार क्रियाएं, जैसे कि वेतन या लाभ के उद्देश्य से जो क्रिया की जाती है उसको हम बोलते हैं आर्थिक क्रिया, ठीक है। बाजार क्रिया कौन सी हो गई? वेतन के उद्देश्य से या फिर लाभ के उद्देश्य से जो भी क्रिया की जाए उसके लिए पारिश्रमिक का भुगतान किया जाता है। इसमें सरकारी सेवा, वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन शामिल है। फिर आता है गैर बाजार क्रियाएं। गैर बाजार मतलब जो हम सिर्फ अपने उपभोग के लिए उत्पादन करते हैं, जैसे कि प्राथमिक उत्पाद, चाहे वो आपकी बागवानी हो गई, खेती वगैरह हो गया, ठीक है, सब्जियों की खेती वगैरह, ये गैर बाजार क्रियाएं हैं। ओके, अब इन्हीं दोनों क्वेश्चन को इंग्लिश में देखो, analyse the impact of the green revolution in the Indian agriculture in the late nineteen sixties. तो क्या क्या हुए थे ये देख लो। And what are the economic activities and how many types of economic activities are there. तो देख लो यहाँ पे ये रहे इकोनॉमिक एक्टिविटीज कौन कौन सी हैं और टू टाइप्स कौन से हैं, मार्केट एक्टिविटीज और नॉन मार्केट एक्टिविटीज। ओके।
तो ये हो गया बच्चों आपका इस तरीके से यहाँ पे कंप्लीट। तो जो हमारा section number, wait for a minute, section number जो हमारा सी था, सी था या डी था, वेट अ मिनट, हाँ, जो हमारा सेक्शन नंबर सी था जिसके अंदर तीन तीन नंबर के हमारे पांच क्वेश्चन थे, ये मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझा दिए, ठीक है। अभी आपका सेक्शन डी बचता है, फिर सेक्शन ई बचता है, इसके बाद सेक्शन एफ भी बचेगा, तो इसको भी एक बार थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि खंड घा जो है बच्चों, यानी कि सेक्शन नंबर डी, इसमें बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है हमारे, ठीक है। और इसमें पांच पांच नंबर के हमारे क्वेश्चन हैं। कैसे? पांच पांच नंबर के। तो तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, फ्रांसीसी क्रांति के कारणों की व्याख्या करो। तो फ्रांसीसी क्रांति के क्या कारण थे, ये सारी चीजें वगैरह इसमें दे दी गई हैं, ठीक है। जैसे कि सामाजिक कारण हो गए, राजनीतिक कारण हो गए, आर्थिक कारण हो गए, तात्कालिक कारण हो गए, ठीक है, दार्शनिकों का योगदान वगैरह हो गया, तो ये सब कुछ इसमें दे रखा है, ठीक है। वेल, इससे पहले की जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको आपकी जो पांच नंबर वाले क्वेश्चन है सब कुछ बहुत अच्छे से समझा रखा था, ठीक है। आपको मैं दिखा भी देता हूँ एक बार फिर से, वेट फॉर अ मिनट। देखो ये रहा, लुई सोलवे कौन था, इसके राज्य आरोहण के समय राजकोष खाली क्यों था, सब कुछ बता रखा है, ठीक है। फिर फ्रांसीसी क्रांति से पहचानी जाने वाली छवियां कौन कौन सी थी, तो टूटी हुई जंजीर, छड़ों या फांसों का बंडल, त्रिभुज के भीतर की आंख, विखेती राजदंड, ठीक है, नीला सफेद लाल, सब कुछ बताया हुआ है मैंने। अगर आपने ये वीडियो देखी होंगी ना पिछली वाली, तो आपको पता होगा इनके बारे में, ठीक है। अब लोकतंत्र के समर्थन में आपको यहाँ पे कुछ बातें बतानी थी, तो वो भी मैंने आपको बताई। भारतीय संविधान के समक्ष क्या अनुकूल परिस्थितियां थी, ये भी आपको मैंने बताई, ठीक है। इसके अलावा उत्तरी मैदान की क्या क्या विशेषताएं हैं, भाबर, तराई, भांगर, खादर, ये भी बताया। गंगा नदी अपवाह तंत्र की क्या क्या विशेषता हैं, ये भी आपको मैंने बताई हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको मैंने बहुत सारे और भी इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यूज हैं वो भी करवाए थे। जैसे देख लो, हर एक डेट के लिए कौन कौन सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको मैंने बता रखी है अच्छे तरीके से, है ना बच्चों। तो जिन बच्चों ने हमारी पिछली वाली वीडियोस देखी होंगी उन्हें पता होगा इन सभी के बारे में, ठीक है। इसके अलावा और भी आ जाते हैं, जैसे कि ये देखो, पिछली वीडियोस में मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से सारी की सारी चीज़ें समझा रखी हैं, ठीक है। अब यही देख लो आप अपना, एक सेकेंड, ये रहा देखो, अब आप अपना यही वाला क्वेश्चन देख लो, कितना अच्छा प्रश्न था आपका ये, है ना। और ये रहा देखो, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे बच्चों। इस तरीके से हम क्या करते हैं, इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आप सभी बच्चे चाहते हो कि आपके फाइव मार्क्स के लिए, ठीक है, और इसके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे जल्दी कमेंट करो, ठीक है, टाइम नहीं है, जल्दी कमेंट करो। आपको अगर पाँच नंबर वाले सेक्शन का एक अलग वीडियो चाहिए तो फटाफट से कमेंट करके बताओ, ठीक है। बाकी आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं, और I hope आप सभी को ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से आपको क्या करना है।
इस वीडियो को ज़्यादा नहीं, बस एक प्यारा सा लाइक जरूर करें, ठीक है बच्चों, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेशन देता है ऐसी वीडियोस के लिए। साथ ही साथ आप सभी बच्चे हमारा नाइन्थ क्लास का जो टेलीग्राम ग्रुप है इसे जरूर ज्वाइन करो। लिंक आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो जे एस के नाइन्थ क्लास, ठीक है, जे एस के नाइन्थ क्लास। शायद मैंने वीडियो में इलेवंथ बोल दिया क्या, कोई बात नहीं, जे एस के नाइन्थ क्लास आपको सर्च करना है, ठीक है। अभी मैं ग्यारहवीं पढ़ा रहा था ना इसीलिए, तो जे एस के नाइन्थ क्लास आपको यहाँ पे सर्च करना है, ओके। और साथ ही आप सभी बच्चों को आपके social science के आज के mid term के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी बच्चों को ऑल द बेस्ट। अच्छे से पेपर करना बच्चों, ठीक है। थोड़ी देर बाद आपके लिए मैप की वीडियो आ जाएगी तो उसे भी देख लेना। मिलते हैं बच्चों अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहो और अपना ख्याल रखो, ठीक है। और पेपर की तैयारी के लिए ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।